Good evening friends, welcome back to my YouTube channel SHIKSHA COACHING classes. Student, जैसे कि जो बहुत बड़ी खबर आ रही है SSC GD 2018 के रिजल्ट को लेकर के आ रही है। जैसा कि आप सभी अभ्यर्थी जानते होंगे कि SSC GD 2018 का रिजल्ट 20 जनवरी को रिलीज़ होने जा रहा है। तो उसकी कट ऑफ क्या रहने वाली है, एक नंबर से ज़्यादा मार्क्स की अगर लीड है यानी ज़्यादा है कट ऑफ से ज़्यादा, तो उसका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। चयन प्रक्रिया में क्या बदलाव आने आने हैं और भर्ती के पद जो हैं बढ़ने वाले हैं या नहीं, उसके ऊपर ऑफिशियली नोटिस के बारे में जैसे कि चर्चाएँ चल रही हैं। सबसे पहले मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता रहूँगा। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा स्टूडेंट्स की जो जैसे कि, अ, करीब 80 से पचासी हज़ार जो स्टूडेंट हैं मेडिकली फिट हैं, उनका मेडिकल हो चुका है और री मेडिकल वाले स्टूडेंट्स में भी, तो उसमें भी और स्टूडेंट्स ऐड हो जाएंगे। तो ऑलमोस्ट कितने स्टूडेंट्स करीब मेडिकल फिट हैं, साथ ही में कि जिनका एक नंबर से ज़्यादा है कट ऑफ से, तो उनका सिलेक्शन होगा नहीं होगा। तो देखिए, जैसे डिस्ट्रिक्ट वाइज देख लें या नक्सल एरिया देख लें या फिर आपका जो चॉइस प्रेफरेंस है यानी कि जॉब का सिलेक्शन कि आपने कौन सी प्रिफ-, अ, पोस्ट प्रेफरेंस में किसके अकॉर्डिंग दिया गया है। देखिए, जिसकी डिमांड ज़्यादा है तो उसकी कट ऑफ तो एक बार को एक दो नंबर तीन नंबर तक इंक्रीज़ हो सकती है, बट जो लोएस्ट एरिया है उनमें आपका चांसेस बन सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि वैकेंसी इंक्रीज़ होंगी ही होंगी, साथ ही में प्रक्रिया का बदलाव होगा ही होगा। तो एक नंबर से ज़्यादा वाले जिसका कट ऑफ से एक नंबर ज़्यादा है उसका सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांस हैं। भले ही नक्सल एरिया मिले, भले उसको लास्ट एरिया मिले, भले उसको लास्ट प्रेफरेंस मिल जाए जहां पर कोई जाना पसंद ना करे, भले ही उसको मिले, बट उसका सिलेक्शन जरूर होगा। साथ ही में चयन प्रक्रिया में एक बदलाव की, जैसा कि आयोग से खबर मिल रही है कि एक प्रक्रिया में एक बदलाव ये, चयन प्रक्रिया में एक बदलाव ये आने वाला है कि इसमें वेटिंग लिस्ट का अनुमान लगाया जा रहा है। वेटिंग लिस्ट का अनुमान लगाया जा रहा है कि इसकी वेटिंग लिस्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। यानी कि अगर साठ हज़ार पदों पर ये भर्ती दे देते हैं तो उसके बाद जो मेडिकली फिट स्टूडेंट्स बचते हैं तो बाद में उस उनके लिए, अ, भली वैकेंसी जो इंक्रीज़ होंगी उनमें उनका कर, करा दिया जाएगा। अब बात बात कर लेते हैं कि ऑफिशियली नोटिस किस चीज़ को लेकर कि भर्ती पद बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे। तो देखिए छात्रों, मैं बताना चाहूँगा कि जैसा कि इसके ऊपर कई बार धरना प्रदर्शन भी हो चुके हैं और काफ़ी चीज़ें आपने देख ली भी होंगी, उतार चढ़ाव भी देख लिए होंगे और स्टूडेंट्स की एज भी बढ़ती जा रही है। तो उसके अकॉर्डिंग आयोग में ये बात भी लेकर के चल रही है कि पद बढ़ा करके जो मेडिकली फिट स्टूडेंट है उन्हीं को सभी को सिलेक्शन दे दिया जाए मैक्सिमम, भले ही वो अस्सी हज़ार हैं, पचासी हज़ार हैं, जितने भी हैं। तो बस वीडियो में इतने ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।